तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आपने एक घटना के बारे में सुना होगा जिसमें मध्य प्रदेश का एक आदिवासी समुदाय का बच्चा, एक व्यक्ति था, उसके ऊपर एक दूसरा व्यक्ति पेशाब कर देता है। अच्छा, जब ये पेशाब कर रहा था तो किसी ने चुपके से वीडियो बना लिया। वीडियो बनाने के बाद वीडियो वायरल। अब जैसे ये वीडियो लोगों के सामने पहुंचा तो एक तरह से लोग, उनके गुस्से का कोई ठिकाना नहीं कि आजकल के टाइम में जहां देश आज़ाद हुए इतना वक्त गुजर चुका और इसके बावजूद भी एक व्यक्ति के ऊपर दूसरा व्यक्ति किस तरह से पेशाब कर सकता है। अब जैसे ये वीडियो वायरल हुआ और वायरल होने के बाद फिर शासन प्रशासन और वहाँ के मुख्यमंत्री तक पहुँचा, शिवराज जी के पास। तो वीडियो जैसे ही पहुँचा तो फ़ौरन उन्होंने एक्शन लिया। लेने के बाद जो व्यक्ति था जिसने ये काम किया था, जिसने पेशाब किया था, उसके घर के ऊपर बुलडोजर चला, उसके ऊपर एन एस ए लगाया गया, साथ ही फिर उसको कॉलर से घसीटते हुए बाकायदा जेल के अंदर डाला गया। तमाम तरह की चीज़ें हुई। इसके बावजूद फिर जो वहाँ के मुख्यमंत्री थे शिवराज चौहान, उन्होंने उस व्यक्ति को बुलाया जिसके ऊपर ये पेशाब किया गया था। उसको अपने घर पे बुलाया, बैठाया, खाना खिलाया। खाना खिलाने के बाद फिर बाकायदा उसका पैर धुला। धुलने के बाद फिर ये कहा कि आप सुदामा हैं और गरीबों के अंदर ही भगवान होते हैं। हालांकि जब इसका वीडियो सोशल मीडिया पे फिर से वायरल हुआ तो लोगों ने तरह तरह की बातें की कि ये महज वोट पाने की राजनीति है, ये पब्लिसिटी स्टंट है। अब चाहे जो हो, चाहे पब्लिसिटी स्टंट हो, चाहे वोट पाने की राजनीति, तो कहीं ना कहीं उस व्यक्ति और उस मुख्यमंत्री यानी जो शिवराज चौहान है और उस व्यक्ति जिसके ऊपर ये काम हुआ, इन दोनों के बीच जो रिश्ता है वो भी महज एक वोट का ही है, क्योंकि हर व्यक्ति ने अपने मुख्यमंत्री को वोट दिया होता है और इसी वोट की वजह से फिर वो जिम्मेदार मानता है अपना और अपने पूरे परिवार का कि जो मुख्यमंत्री हैं हमारे पूरे परिवार के वो जिम्मेदार हैं, हमारे साथ कुछ गलत ना हो। तो भले ही ये वोट की राजनीति हो या चाहे जो हो, लेकिन जो किया मुख्यमंत्री ने वो अपने आप में बड़ा सराहनीय कार्य है। चाहते तो अपने ट्विटर हैंडल से एक निंदा कर देते, सज़ा दिलवा देते, लेकिन अगर कोई ऐसा काम कर रहा है, किसी व्यक्ति को इस तरह की इज्जत दे रहा है, तो कहीं ना कहीं हमें उसमें पॉजिटिविटी खोजनी चाहिए और इससे एक सीख लेनी चाहिए कि छोटा बड़ा अगला पिछड़ा ये सब का भेदभाव मिटाना चाहिए, सबको एक समान समझना चाहिए। हालांकि महज ये कहने की बातें हैं, इन सारी चीज़ों का जो अभिशाप है अभी कई दशकों तक यानी कई दस साल भी और गुजरेंगे तब हो सकता है कि ये मान सकता हूँ कि ऐसी चीज़ें हमारे देश से दूर हो, लेकिन अभी तो पॉसिबल नहीं। खैर, ये रही एक औपचारिक बात और एक अपडेट जो मुझे लगा आपको देनी चाहिए। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं। और आज की कहानी मैंने जितनी कहानियाँ सुनाई हैं आपको, चाहे जितने नाजायज़ संबंध के, चाहे जितने ऐसे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के, ये कहानी हर कहानी से उल्टी है।
इस कहानी में आपको कहीं ना कहीं जो मरने वाली है उसके लिए आज पहली बार आपके मन में एक दया आएगी। हो सकता है मैंने चाहे जितनी कहानियाँ सुनाई हो, आपने कहा है कि इसका कर्म था, इस कर्म का फल इसे मिलना था, लेकिन आज की कहानी में शायद आप ऐसा नहीं बोल पाएंगे। तो सीधा सीधा आज की कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है अभी पिछले सोमवार से, यानी अभी ये जो सोमवार बीता। दरअसल मेरठ में एक जगह है सरधना, और इसी सरधना में एक गांव पड़ता है खिरवा नौवाबाद, और इसी खिरवा नौवाबाद में एक शख्स थे जिनका नाम था चरण सिंह। इनका खेत था, ये सुबह सुबह अपने खेत पे जाते हैं, क्योंकि खेत पे इनका कुछ काम था, और जैसे ही जाते हैं तो देखते हैं कि एक लड़की पड़ी हुई है। अब सुबह सुबह जैसे एक लड़की को देखते हैं तो फ़ौरन चीख पुकार मचाते हैं आसपास के सारे लोग इकट्ठा। अब जैसे आसपास के सारे लोग इकट्ठा होते हैं, इकट्ठा होने के बाद फ़ौरन पुलिस को फ़ोन जाता है। इधर इस लड़की की पहचान की जाने लगती है कि ये लड़की कौन है, कहाँ से आई थी। अच्छा, संजोग से गांव में ऐसा कोई था ही नहीं जो उस लड़की को जानता ना हो, सारे लोग उस लड़की को पहचानते थे, क्योंकि ये लड़की इसी गांव की एक रीमा थी। अब इसी गांव की एक लड़की और उस लड़की का इस तरह से लाश मिलना, डेड बॉडी मिलना, गांव वाले एक तरह से परेशान कि क्या हो गया इसके साथ। इधर फ़ौरन पुलिस को फ़ोन जाता है, पुलिस आती है, पुलिस बॉडी को कब्जे में लेती है। लेने के बाद फिर आसपास के लोगों से पूछती है कि ये कौन है, तो आसपास के लोग बताते हैं कि हमारे ही गांव की बच्ची है। उसके बाद फिर पूछते हैं कि इसके साथ ऐसा कैसे हो गया, कि आपको किसी पे कोई डाउट? तो चाहे उस लड़की के परिवार वाले थे, चाहे आसपास के लोग थे, कोई भी ऐसा नहीं था जो कुछ भी बता सके कि क्या हुआ, कैसे हुआ, किसने मार के फेंक दिया। अब इधर बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए किए जाते हैं। इधर परिवार वालों से पूछताछ करते हैं कि क्या आपको किसी पे कोई डाउट है, किसी से कोई रंजिश या फिर कोई और बात विवाद। इसके बाद परिवार वाले कहते हैं कि नहीं साहब, हमारा तो किसी से कोई बात विवाद नहीं, हम तो ऐसे ही बहुत परेशान लोग हैं। अब इसके बाद यही तमाम तरह की बातें हो रही हैं। पुलिस वाले भी अपने तरीके से कछुए की रफ्तार में जांच पड़ताल कर रहे हैं, चूँकि ना कहीं कोई सबूत मिल रहा, ना ही कोई सुराग मिल रहा, ना ही किसी भी कोई शक है, ना किसी के झगड़े की कोई आशंका, ना किसी से कोई पुरानी रंजिश। तो जब कोई कारण ही नहीं था तो कोई क्यों मार देगा। बहरहाल पुलिस वाले पूछताछ करते रहते हैं और इतने में ही जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट है वो आ जाती है। अब जैसे पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो पुलिस वाले पोस्टमार्टम रिपोर्ट पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद जो उसमें लिखा था, जब उस बारे में परिवार वालों से पूछते हैं तो उसे सुनने के बाद परिवार वालों के एक तरह से पैरों तले ज़मीन खिसकती। दरअसल उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में लिखा था कि ये जो महिला थी, यानी ये जो लड़की थी रीमा, ये डेढ़ महीने की प्रेग्नेंट थी, यानी गर्भवती थी।
अब जैसे ही गर्भवती का टर्म आता है कि लड़की प्रेग्नेंट, इसके बाद पुलिस वाले पूछते हैं कि क्या इस लड़की की शादी हुई थी या नहीं हुई थी। इस पे परिवार वाले बताते हैं कि इस लड़की की शादी तो 2015 में हुई थी, लेकिन फिर कुछ कारण की वजह से उसके पति से उसकी बनी नहीं, वो तब से यहीं पे है 2015 से, और 2023 आ गया तो 8 साल हो गए, और 2023 और अभी तक कभी वो अपने ससुराल नहीं गई, तो फिर प्रेग्नेंट कैसे हो सकती है। परिवार वाले थे कि वो जिद कर रहे थे कि हो सकता है आपकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट गलत हो, क्योंकि लड़की की बदनामी हो रही थी। इधर पुलिस वाले थे और डॉक्टर थे, उन्हें भाई पूरा यकीन था कि उन्होंने जब पोस्टमार्टम किया तो तमाम तरह की चीज़ें निकल के सामने आई। अब परिवार वाले जब ये थ्योरी सुनते हैं कि लड़की प्रेग्नेंट थी, तो कायदे से तो परिवार वालों के अंदर भूचाल आ जाता है कि हमारी लड़की अपने पति से 8 सालों से दूर है तो प्रेग्नेंट कैसे हो सकती है। अब जब परिवार वाले मना कर देते हैं कि आपकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट गलत है, हमें कुछ पता नहीं, तब जाके पुलिस वालों को लगा कि अब हमें जो जांच पड़ताल करनी है वो अपने ही तरीके से करनी है, चूँकि ये जो सच है इतना कड़वा है कि परिवार वाले इसे स्वीकारने को तैयार नहीं। इसलिए पुलिस वाले गुपचुप तरीके से जांच पड़ताल करते रहते हैं, छानबीन करते हैं, अड़ोस पड़ोस में पता करते हैं कि कहीं से कुछ मिल जाए, क्या किसी से इसका नाजायज़ संबंध था या कभी पति चोरी छुपे आता था या फिर कभी अपने ससुराल अभी हाल में ही लौटी हो। ये तमाम तरह की चीज़ें पूछ रहे हैं, कहीं से कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा। तो फिर अंत में जब कहीं से कुछ मिला नहीं, तब फिर पुलिस वाले परिवार वालों से कहते हैं कि आप एक आखिरी मदद कर दीजिए, आप इस लड़की का फ़ोन नंबर हमको दे दीजिए। अब परिवार वाले कहते हैं कि ठीक है, फ़ोन नंबर ले लीजिए। इसके बाद परिवार वाले नंबर देते हैं, पुलिस वाले अब इस नंबर का कॉल डिटेल निकलवाते हैं और जैसे ही कॉल डिटेल निकल के सामने आती है तो एक ऐसा नंबर था जिस नंबर से इस लड़की की घंटों घंटों बातें होती थी और इस बारे में परिवार वालों को कुछ भी पता नहीं। अब जैसे ही ये बात निकल के सामने आई तो फिर मामला क्लियर था कि ये जो बच्चा है ये किसी और का है और इस लड़की का किसी से अवैध संबंध था, इसीलिए हो सकता है कि अवैध संबंध में ही इसका कत्ल हुआ हो। अब इसी शक के आधार पे फिर पुलिस वाले उस लड़के के बारे में पता करते हैं। फिर उस लड़के का जो नाम निकल के सामने आया वो नाम था आदेश। आदेश इसी गांव के बगल एक दूसरे गांव का रहने वाला। उसके बाद फिर पुलिस वाले आदेश के बारे में और डिटेल खंगालते हैं, साथ ही आदेश को उठा लेते हैं। उठाने के बाद जब पूछताछ करते हैं तो संजोग से जो आदेश था ये कोई प्रोफेशनल क्रिमिनल नहीं था, कोई बहुत बड़ा अपराधी नहीं था कि इसका माइंडसेट इस हिसाब से तैयार हो कि मुझे किस हिसाब से पुलिस को मूर्ख बनाना है, किस हिसाब से बरगलाना है, किस हिसाब से झूठ बोलना है। तो थोड़ी ही मशक्क़त में जो पुलिस वाले थे आदेश को तोड़ ले जाते हैं और फिर आदेश जो था अंत में कहानी सुनाता है। और इस कहानी को सुनने के बाद कायदे से जो पुलिस वाले थे उनका भी कलेजा कांप जाता है, क्योंकि ये कहानी इतनी दर्द भरी थी। दरअसल जो ये लड़की थी रीमा, साल 2015 में इसकी अरुण नाम के लड़के से शादी होती है। शादी होती है, शादी होने के बाद जो पिता थे उनकी इकलौती बेटी, परिवार वालों का सपना था कि बेटी अच्छे घर में रहे।
हर एक संभव चीज़ दे के, हर एक जो ज़रूरत की चीज़ें होती थी, जो कुछ मांगा था परिवार वालों ने, वो तमाम तरह की चीज़ें अपनी इकलौती बेटी को दे के विदा करते हैं। शादी हो गई। शादी होने के बाद फिर पति के साथ ही एकदम खुश, पति को बेहद प्यार करती, एक तरफ से उसको ही अपनी दुनिया मान बैठी। लेकिन जैसे जैसे शादी के कुछ महीने गुजरे तो फिर ससुराल वालों ने अपना रंग दिखाना चालू कर दिया। ससुराल वालों ने अपना रंग दिखाया। अब इस लड़की को प्रताड़ित किया जाने लगा, इससे दहेज मांगा जाने लगा। इधर ससुराल वालों से भी कहा जाने लगा कि आप दहेज दीजिए तभी हम आपकी बेटी को रख पाएंगे। तो जब ये सिलसिला लगातार चलता रहा लगभग एक से डेढ़ महीने, तो फिर लड़की को भी लगा कि जिस घर में मुझे इतना प्रताड़ित किया जा रहा दहेज के लिए, और हो सकता है कि एक बार मैं दहेज दे भी दूं, तो क्या गारंटी है कि एक बार देने के बाद ये लोग चुप हो जाएं। इसलिए वो लड़की अपने बाप से कहती है कि ऐसे घर में पिताजी मुझे नहीं रहना। पिता भी बात मान जाते हैं। मानने के बाद कहते हैं कि एक काम करो, तुम चली आओ, अभी मेरी दहलीज इतनी छोटी नहीं है कि तुम यहाँ नहीं रह सकती, और अभी मेरा कलेजा इतना कमज़ोर नहीं हुआ कि मैं अपनी बेटी को पाल पोस ना सकूँ। फिर क्या था, जो रीमा थी वो आ जाती है अपने मायके, और साल 2015 से ही, यानी शादी के महज छः महीने बाद से ही, ये अपने मायके में ही रहने लगी। इधर इस बात का ऐसा सदमा उसके पिता को लगा कि साल भर के अंदर ही उसके पिता की मौत भी हो गई। अब पिता की मौत हुई, इधर फिर दो भाई थे, दोनों भाई अपने बहन की जिम्मेदारी उठाते हैं, उसको हर संभव चीज़ें जो भी उस बहन को चाहिए होता वो तमाम तरह की चीज़ें देते। लेकिन कहीं ना कहीं एक शादीशुदा महिला अपनी ज़िंदगी में इस कदर अकेली हो जाती है कि फिर वो प्यार की तलाश में इधर उधर भटकने लगती है। इधर उधर भटकती है, भटकने के साथ कई लोगों से उसकी दोस्ती होती है, कई लोगों से उसकी बातचीत हो जाती है, और इसी क्रम में इसकी एक बार आदेश से भी बात होती है। आदेश से बात होती है, बात इस कदर आगे बढ़ जाती है, इन दोनों में दोस्ती हो जाती है। अब दोस्ती भी आगे बढ़ी, इन दोनों में प्यार हो जाता है और प्रेम संबंध स्थापित हो जाता है। क्योंकि जो लड़की थी एकदम अकेली थी, कोई इसको समझने वाला नहीं था, तो जो भी दो मीठी बातें बोल देता था लड़की उसके साथ बात करने लगती थी। आदेश इस बात का फ़ायदा उठाता है। फ़ायदा उठाने के साथ साथ फिर प्यार के जाल में फंसाता है। फंसाने के बाद फिर इन दोनों के बीच शारीरिक संबंध यानी फिजिकल रिलेशन बनने लगते हैं। अब लड़की से इसका फिजिकल रिलेशन बनता है। बनने के बाद आए दिन जब इसका मन होता है ये लड़की को बुलाता, आए दिन कहता है कि बस कुछ दिनों में तुमसे शादी कर लूँगा। लड़की भी खुश थी कि चलो मेरा घर बस जाएगा। जब ये सिलसिला लगातार चलता रहा कई सालों तक, तो इसी दौरान जो रीमा थी वो प्रेग्नेंट हो जाती है। अब जैसे ही रीमा प्रेग्नेंट हुई और इस बारे में रीमा को भनक लगी, रीमा फ़ौरन इसको फ़ोन करती है, आदेश को कहती है कि मैं प्रेग्नेंट हो गई और अब तुम मुझसे शादी कर लो। अब जैसे ये बात सुनता है तो फिर आदेश जो था गेम खेल देता है, कहता है कि यार अभी तुम प्रेग्नेंट हो, मैं तुमसे शादी करूंगा, उसके बाद फिर मेरे घर आओगी, एक बच्चा पैदा होगा और पाँच से छः महीने में हो जाएगा। फिर लोग तुम्हें तरह तरह की बातें बोलेंगे कि शादी के छः महीने बाद ये माँ बन गई, पता नहीं किसका बच्चा है, और तुम्हारी बदनामी होगी। तो एक काम करो, तुम इस बच्चे को गिरवा दो, यानी अबॉर्शन करवा लो, बाद में हम तुम शादी कर लेंगे। अब लड़की भोली थी, इस बात में आ जाती है। उसके बाद न चाहते हुए भी एक बार वो अपना अबॉर्शन करवाती है। अब अबॉर्शन जैसे ही करवाती फिर कहती है कि मुझसे शादी करो, तो फिर ये आनाकानी करने लगता है, कहता है कि मैं तैयार नहीं हूँ, अभी मैं कमा नहीं रहा हूँ, कुछ सेट हो जाऊँ, ये कर लूँ वो कर लूँ। लड़की फिर इनके बातों में आ जाती है। आने के बाद फिर लगातार मिलना, लगातार फिजिकल रिलेशन बनना, और एक बार फिर से प्रेग्नेंट हो जाती है। अब जब इस बार प्रेग्नेंट हुई तब फिर ये जो रीमा थी वो जिद पे अड़ जाती है और कहती है कि नहीं, अब मैं अपना अबॉर्शन नहीं करवाऊंगी, तुम्हें मुझसे शादी करनी पड़ेगी, क्योंकि लगातार तुमने दो बार मुझे प्रेग्नेंट किया है, कई सालों से तुम मेरे साथ रिलेशनशिप में हो, तो फिर कब तक ऐसे छुप छुप के हम लोग मिलेंगे, कब तक छुप छुप के बातें करेंगे। और चाहे जो हो तुम मुझसे शादी करो, नहीं तो मैं अपने भाइयों को तुम्हारे घर पे भेजूंगी, वो रिश्ता लेके जाएंगे। अब रीमा ने तो ये बातें प्यार में बोली, लेकिन आदेश जैसे ये बात सुनता है तब उसे लगता है कि ये तो अब दिक्कत हो जाएगी, मैंने तो इससे महज मौज मस्ती के लिए अपना रिलेशन बनाया था, मेरा तो इससे शादी करने का कोई इरादा ही नहीं था, तो फिर अब क्या करें। तो फिर इसके दिमाग में आया कि एक काम करते हैं, अब इस लड़की को रास्ते से हटा देते हैं, क्योंकि अगर ये जिंदा रहेगी तो मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी, जिंदा रहेगी तो मैं चाहे जो करूँगा ये मुझे परेशान करेगी, और हो सकता है कि ये एफ I R वगैरह कर दे कि मैंने इसको प्रेग्नेंट किया, तो फिर मुझे शादी करनी पड़ जाएगी। अच्छा, अगर ये बात लोगों के सामने आएगी तो मेरी इतनी बदनामी हो जाएगी कि फिर कोई मुझे अपनी बेटी नहीं देगा, इसीलिए अब इसको मारना ही पड़ेगा। लेकिन फिर दिक्कत थी कि अकेले तो कत्ल किया नहीं जा सकता, क्योंकि एक लड़की है तीस साल की, अकेले उसके ऊपर काबू पाना, उसको मार देना, फिर लाश ठिकाने लगाना, ये तमाम तरह की चीज़ें हैं। इसीलिए फिर इसने अपने चार दोस्तों से बात की। चारों दोस्तों से कहा कि मैं मुसीबत में हूँ, मुझे कत्ल करना है। चारों लोग संजोग से हाँ कर देते हैं। फिर प्लान बनता है और प्लान बनने के तहत संडे नाइट, यानी जो अभी पिछला एतवार रविवार बीता, इसी रविवार को रात को ग्यारह बजे जो आदेश है वो रीमा को फ़ोन करता है। फ़ोन करता है और कहता है कि मुझे तुम्हारी बहुत तेज़ी से याद आ रही है, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। अब रीमा जैसी ये बात सुनती है तो आए दिन इन दोनों के बीच लगातार झगड़े हो रहे थे, तो रीमा भी कहती है कि चलो इतने दिन बाद प्यार से बात हो रही। रीमा बिना घर में किसी को बताए वहाँ से निकलती है। निकलने के बाद बाहर आदेश खड़ा था अपनी बाइक को लेके। आदेश से वो मिलता है, मिलने के बाद फिर आदेश उसको अपनी बाइक पे बैठाता है। बैठाने के बाद एक गन्ने के खेत में लेके जाता है और जैसे ही गन्ने के खेत में लेके जाता है फिर कहता है कि यार मैं तुमसे शादी नहीं कर पाऊँगा।
अब जैसे ये बात बोलता है तो फिर रीमा लड़ाई झगड़ा करने लगती है। चार दोस्त पहले से ही तैयार थे। इसके बाद ये सारे लोग मिलके उसको मारने पीटने लगते हैं। मारते हैं, पीटते हैं, पीटने के बाद उसके पेट पे लात मार देते हैं। अब लड़की प्रेग्नेंट, पेट पे लात, बेतहाशा वो दर्द से तड़प उठती है और जैसी वो दर्द से तड़पती है, जो आदेश था उसके सर को एक ईंट पे पिछले वाला हिस्सा, जो सर का पिछला वाला हिस्सा होता है यानी ये, इसको पटक देता है। अब जैसे ही पटकता है तो सर फट जाता है, खून निकलने लगता है। अब जैसे ही खून निकलने लगता है तो लड़की गिड़गिड़ाती है, भीख मांगती, कहती है बस मुझे जिंदा छोड़ दो, मुझे मत मारो, मत करना शादी, मुझे बस चले जाने दो, मैं तुम्हें कभी परेशान नहीं करूंगी, कभी तुम्हें फ़ोन नहीं करूंगी, मत मारो मुझे। लगातार आधे घंटे तक वो लड़की भीख मांगती रही। लगातार ये लोग बैठ के तमाशा देखते रहे कि ये लड़की मरे तभी यहाँ से जाए। जब आधे घंटे या फिर एक घंटे तक लड़की चिल्लाती रही, तड़पती रही, चीखती रही और अंत में जब धीरे धीरे उसकी सांसें उखड़ने लगी, तब ये पांचों लोग यानी एक आदेश और बाकी उसके चार दोस्त वहाँ एक बार फिर उसका सर पटकते हैं उसी ईंट पे और फिर वहाँ से चले जाते हैं, इस उम्मीद में कि अभी शायद नहीं बचेगी और मर जाएगी। और संजोग से ऐसा ही होता है। रात भर वो तड़पते तड़पते खून रिश्ते रिश्ते वो बेचारी तड़प तड़प के मर जाती है। और ये लड़की इतनी बदनसीब थी कि जब शादी हुई तो पति का प्यार नहीं मिला और एक बॉयफ्रेंड बनाया, तो उसने भी ऐसा किया कि शायद एक रूह कपाने वाली वारदात की, एक तरह से इतने घंटों तक तड़पा के मारा इन लोगों ने। अगर गला घोट देते या फिर गला काट देते, गोली मार देते तो 15-20 मिनट की तड़पन के बाद वो लड़की मर जाती, लेकिन इस लड़की को इन लोगों ने घंटों तक दर्द से तड़पाया। तो पुलिस वाले इस मामले को सुनते हैं, सुनने के बाद अब मामला कोर्ट में जाएगा, लेकिन फिर वही है कि 302 तो 302 है, चाहे जैसे आपने कत्ल किया, तो फिर क्या ही होगा, ये भी कहना एक तरह से मुश्किल ही है। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी, क्योंकि कल मैंने जो सवाल पूछा था उस सवाल में मैंने एक गलती कर दी थी। दरअसल मेरा सवाल था कि माँ और पुत्री की कौन सी जोड़ी भारत के राज्यपाल के पद पे आसीन रही है, लेकिन कल मैंने गलती से बोल दिया आसीन नहीं रही है। तो कायदे से तीनों ऑप्शन सही हो गए, मैंने जितने ऑप्शन दिए थे सारे ऑप्शन सही हो गए। तो सभी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, कोई ऐसा था ही नहीं कि जिसने गलत जवाब दिया हो। जबकि जो सही सवाल था कि माँ और पुत्री की कौन सी ऐसी जोड़ी है जो भारत के राज्यपाल के पद पे आसीन रही है, और ऐसी एकमात्र जोड़ी थी सरोजनी नायडू और पद्मजा नायडू। बाकी जो विजय राजे और यशोधरा राजे थी ये भी नहीं है, प्रतिभा पाटिल और ज्योति राठौर ये भी नहीं थी, और नजमा और रुबीना ये भी नहीं थी। तो एक ही ऑप्शन सही था, लेकिन कायदे से मैंने ऐसा सवाल घुमा दिया अपनी ही गलती से कि तीनों ऑप्शन सही हो गए। और आज का सवाल आप सुन लीजिएगा। आज का मेरा सवाल है कि जो हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी हैं, जो हमारे देश का गौरव हैं, मोदी जी, इनका पूरा नाम क्या है? अगर इस बारे में आपको पता हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नहीं पता हो तो कल का इंतज़ार कीजिएगा, कल मैं आपको बताऊंगा। और ऐसी वीडियो को देखने के लिए, ऐसी कहानियों को सुनने के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिए, खुश रहिए, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे।